नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक monitor खरीदना चाहते हो, चाहे वो 4K हो या फिर फुल HD हो, तो इस वीडियो को देखते रहिए। हम लोग इस वीडियो में पांच बेहतरीन फुल HD और 4K monitors का करेंगे review. तो वीडियो को देखते रहिए। वीडियो को शुरू करने से पहले
सब्सक्राइब कीजिए reviews Dekho YouTube channel को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
तो शुरू करते हैं और नंबर वन पे जान लेते हैं कौन सा वाला monitor है सबसे बढ़िया। तो नंबर वन पे जो आता है वो आता है LG का 22 इंच का IPS full HD monitor. ये कुछ देखने में ऐसा है। तो आगे बढ़ते हैं और इसका हम लोग करते हैं review और बताते हैं आपको इसके बारे में। तो ये जो monitor है इसका जो स्क्रीन साइज है 22 इंच का आपको मिल जाता है और आपको एक फुल HD रेजोल्यूशन का स्क्रीन इसमें मिल जाता है। और इसमें जो IPS panel use किया गया है कंप्लीटली बॉर्डरलेस है, तो इसका मतलब ज़्यादा बेजल्स आपको देखने को नहीं मिलता। इस monitor में आपको पांच कनेक्टिविटी पोर्ट्स मिल जाता है, एक VGA port, एक HDMI port, एक DVI port, एक ऑडियो आउट पोर्ट और एक हेडफोन पोर्ट जो कि आप यूज कर सकते हैं। इसका जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल व्यूइंग एंगल है दोनों 178 डिग्रीज का है। इसको आप वॉल माउंट भी कर सकते हो, तो उसका भी प्रोविजन इसमें दिया गया है। इसका बेजल्स इतना ही नैरो है कि आपका जो लुक है इस monitor का वो बहुत ही ज़्यादा एनहेंस करता है। इस monitor में एक ब्लैक स्टेबलाइजर यूज़ किया गया है जो कि ये इंश्योर करता है कि जो डार्क एरियाज होता है गेमिंग के टाइम में वो आपको ठीक तरीके से दिखाई दे। इस monitor में एक कंफर्ट फ्लिकर सेफ और एक रीडर मोड का ऑप्शन भी दिया गया है जो कि आपकी विजुअल कंफर्ट को बढ़ाता है और आपकी आंखों को भी प्रोटेक्ट करता है ब्लू लाइट से। इस टेक्नोलॉजी की मदद से जो फ्लिकरिंग लेवल है वो भी रिड्यूस होकर ऑलमोस्ट ज़ीरो तक आ जाता है। तो आगे बढ़ते हैं दूसरा नंबर पे जो सबसे बढ़िया monitor है वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है Philips का 27 inches frameless monitor 4K ultra HD IPS display वाला। तो इसका भी हम लोग कर लेते हैं review और बताते हैं आपको इसके बारे में। तो ये जो Philips का monitor है इसमें आपको मिल जाता है 27 इंचेस का LED monitor और जिसका कि रेजोल्यूशन आपको मिलता है 4K यानी अल्ट्रा HD। इसमें आपको mega infinity dynamic contrast ratio technology use किया गया है जो कि काफ़ी डीप रीच ब्लैक्स को प्रोड्यूस करता है और ब्राइट वाइट्स को भी प्रोड्यूस करता है ताकि आपका जो व्यूइंग एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा रहे। इसमें आपको दो HDMI display port मिल जाता है, एक audio in and out connectivity option भी मिल जाता है। इसमें आपको बिल्ट इन स्पीकर्स भी दिया गया है और इसे आप वॉल माउंट भी कर सकते हो। इस monitor में एक लो ब्लू मोड भी दिया गया है जो कि हार्मफुल शॉर्टवेव ब्लू लाइट को ये फिल्टर आउट करता है, जिससे कि आपका आंखों को अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन मिल सके। इसके अंदर भी आपको फ्लिकर फ्री टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया है जो कि ब्राइटनेस को रेगुलेट करता है और आई फटीग को भी रिड्यूस करता है।
आगे बढ़ते हैं तीसरा नंबर पे जो सबसे बढ़िया monitor है वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है सैमसंग का 23.5 inch LED backlit computer monitor और ये भी अल्ट्रा एचडी रेजोल्यूशन का आता है। तो इसका भी हम लोग कर लेते हैं review और बताते हैं आपको इसके बारे में। तो ये एक 23.5 inch LED monitor है और इसका अल्ट्रा एचडी रेजोल्यूशन है। इसमें आपको चार कनेक्टिविटी पोर्ट मिल जाते हैं, एक डिस्प्ले पोर्ट, दो HDMI port और एक हेडफोन पोर्ट। इसका जो व्यूइंग एंगल है हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली दोनों 178 डिग्रीज का है। इस monitor में AMD FreeSync technology use किया गया है और इस monitor का जो रिस्पॉन्स टाइम है वो सिर्फ 4 मिलीसेकेंड का है। इससे क्या होता है, इनपुट लेटेंसी को ये मिनिमाइज करता है और जितने भी इमेज एडिंग होता है और स्टटरिंग होता है गेमिंग के दौरान वो भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाता है। इस monitor को यूज़ करके आप अपने फेवरेट मूवी और वीडियो भी देख सकते हो एक पर्टिकुलर विंडो में और साइमल्टेनियसली स्प्रेडशीट में भी काम कर सकते हो, क्योंकि इसमें दिया गया है पिक्चर इन पिक्चर 2.0 टेक्नोलॉजी, जिससे कि आप आसानी से दो चीज़ कर सकोगे एक ही monitor पे। तो आगे बढ़ते हैं, चौथा वाला जो सबसे बढ़िया monitor है वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो यहाँ पे जो आता है सैमसंग का 27 inch curved bezel less LED backlit monitor और इसका जो रेजोल्यूशन मिलता है आपको फुल एचडी का मिल जाता है। ये curved monitor है जिससे कि आपका जो monitor का लुक है वो काफ़ी बढ़िया बना देता है। तो इसका भी हम लोग करते हैं review और आपको बताते हैं इसके बारे में। ये जो सैमसंग का LED monitor है इसका जो डीप कर्वेचर है वो मैच करता है हमारे आंखों की नेचुरल फील्ड ऑफ व्यू से और ये monitor इसके वजह से आपको बहुत ही अच्छा कंफर्टेबल व्यूइंग एक्सपीरियंस दिलाता है। सैमसंग का जो एडवांस वीए पैनल टेक्नोलॉजी है और इसका जो 3000:1 कंट्रास्ट रेशियो है ये डीपर ब्लैक्स को प्रोड्यूस करने में सक्षम है और ब्रिलियंट वाइट्स को भी ये प्रोड्यूस करता है ताकि आप कोई भी सीन का जो डार्केस्ट और ब्राइटेस्ट पोर्शंस है वो आप अच्छी तरीके से देख सको। इस monitor में आपको मिल जाता है डुअल 5 वाट स्पीकर्स जो कि एम्बेड किया गया है इसके डिस्प्ले के अंदर और इस स्पीकर्स की मदद से आप इसमें मूवीज, गेम्स और ऑनलाइन कंटेंट भी एंजॉय कर सकते हो और अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस आपको मिल जाता है। इस monitor में आपको दिया जाता है आई सेवर मोड जो कि ब्लू लाइट एमिशंस को रिड्यूस करता है, क्योंकि ब्लू लाइट एमिशंस जो होता है हमारे रेटिना को ज़्यादा स्टिमुलेट करता है दूसरे कलर्स के मुकाबले और ये आई सेवर मोड आपकी आई फटीग को भी रिड्यूस करने में भी मदद करता है। तो आगे बढ़ते हैं पांचवा और आखिरी वाला जो सबसे बढ़िया monitor है वो जान लेते हैं कौन सा वाला है। तो ये जो आता है डेल का 21.5 इंच बैकलिट Computer Monitor और ये एक फुल एचडी रेजोल्यूशन का monitor है। तो अगर आपको एक बहुत ही सिंपल सा monitor चाहिए जहाँ पे आप खाली ब्राउजिंग करोगे या फिर अपने ऑफिस की काम करोगे तो आप ये वाला monitor ले सकते हो। काफ़ी बजट फ्रेंडली प्राइस में आपको ये मिल जाएगा।
तो इसका भी हम लोग करते हैं review और बताते हैं आपको इसके बारे में। तो इसका जो स्क्रीन साइज़ है 21.5 इंच का है और इसमें आपको दो कनेक्टिविटी पोर्ट्स मिल जाता है, एक वीजीए और एक एचडीएमआई पोर्ट। इसका जो व्यूइंग एंगल आपको मिलता है हॉरिजॉन्टल में 170 डिग्री का मिलता है और वर्टिकल में 160 डिग्री का मिलता है। और इस वाइड व्यूइंग एंगल के मदद से आप कंफर्टेबली कोई भी एंगल से आप व्यू कर सकते हो monitor को। तो अगर आप नॉर्मल कामों के लिए आप लेना चाहते हो एक monitor तो आप इसे चुन सकते हो, काफ़ी बजट प्राइस में आपको मिल जाता है। या फिर आप अगर गेमिंग या फिर मूवीज़ देखने के लिए या फिर वीडियो कंटेंट क्रिएट करने के लिए आप लेना चाहते हो एक monitor, तो पहले का जो चार ऑप्शन है वो बढ़िया रहेगा। तो ये था सबसे बढ़िया पांच फुल एचडी और 4K monitors जो कि आप ले सकते हो। इन सभी की बेस्ट प्राइस बाय लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे के रखा है, वहां पे जाके आप इनको चेकआउट कर सकते हो और अपना मन पसंदीदा monitor खरीद सकते हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको कोई भी डाउट इस वीडियो से रिलेटेड तो नीचे कमेंट जरूर करना। तो हम लोग इस वीडियो को यहीं पे करते हैं खत्म।
तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।